नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend santosh santoshi. दिनांक 2 फरवरी दिन मंगलवार, पूरा दिन आपका कैसा बीतने वाला है, पूरे दिन को बेहतर कैसे किया जा सकता है, दिन को शुभ करने के लिए उपाय क्या किया जाए, ये पूरी जानकारी आपको इस कार्यक्रम में मिल जाती है। जानकारी ये भी ले लीजिए कि 8 फरवरी तक कभी आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं, 9-10 को आप जयपुर में और 10-11 इंदौर में, <clears throat> नहीं 11-12। अच्छा, आप सबके बच्चे अगर शिक्षा में मन नहीं लगाते, उनका मन नहीं करता कि वो पढ़ाई करें, किताब उठाएं, तो ऐसी स्थिति किसी भी माता-पिता के लिए कष्ट साध्य होती है। हर कोई माता-पिता शिक्षा के साथ उसके आने वाले भविष्य की उज्ज्वलता को जोड़कर देखता है। क्या करें, ग्रह के हाथ बच्चे मजबूर और स्वभावतः माता-पिता मजबूर। ऐसी स्थिति से निपटने के लिए एक विशेष बसंत पंचमी महानुष्ठान का आयोजन आगामी 12 फरवरी से 16 फरवरी हम करने जा रहे हैं। विस्तृत जानकारी के लिए कार्यालय के दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
सबसे पहले आज का पंचांग। माघ माह कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि शाम चार बजकर उन्नीस मिनट तक, इसके बाद षष्ठी। चंद्रमा आज कन्या राशि में, नक्षत्र आज का रहेगा हस्त, योग रहेगा धृति। तदनुसार दिनांक 2 फरवरी दिन मंगलवार। मंगलवार को राहुकाल दोपहर 3 बजे से चार बजकर तीस मिनट तक। राहुकाल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर 12 बजे से एक बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल के लिए शास्त्र कहते हैं कि आप जो चाहें कर सकते हैं, प्रत्येक कार्य आपके बन ही जाएंगे, शुभता आपको मिल ही जाएगी। चलिए शुरुआत करते हैं अब आज के jyotish disha के विशेष कार्यक्रम भविष्यवाणी की। मेष राशि, पढ़ाई हो जाएगी, शिक्षा में कोई रोक कोई रुकावट नहीं है। व्यापार मुश्किल पैदा करेगा, बिजनेस की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है। आज 2 फरवरी मंगलवार, व्यापार में कुछ न कुछ समस्या रुकावट आ ही जाएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, प्राइवेट सेक्टर में कोई रुकावट कोई दोष नहीं है, लेकिन सरकारी क्षेत्र में लेन देन फंसाएगा और कुछ दोस्तों के साथ मनमुटाव हो सकता है। पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे, आज कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ में उलझने पुरानी जो चली आ रही हैं आज आपको बहुत परेशान करेंगी।
संभल पाना मुश्किल होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन लीवर, किडनी और आंखों की समस्या दिखा रहा है। क्या उपाय करना चाहिए आपको अगर आपकी राशि मेष है? आज मेष राशि वालों को अपने उल्टे हाथ से सात बूंद सरसों का तेल शिवलिंग पे चढ़ाना है। क्या नहीं करना है? सलाह नहीं देना आज किसी को। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत 58। वृषभ राशि, मन थोड़ा सा बेचैन होगा, काम कम कर पाएंगे, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई रुकावट रोक टोक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर तनावपूर्ण स्थिति पैदा कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर को लेकर सजग रहिए। सरकारी क्षेत्र आपके लिए आज नई नौकरी की तरफ या वहीं प्रमोशन की तरफ भी इशारा करता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ कहीं जो मनमुटाव था उसका हल निकलेगा, पति पत्नी के बीच कोई दोष नहीं है। लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में है। आज कुछ नया शुरू करेंगे, आज कुछ पुराने गिले शिकवे भूलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन, आंख की दिक्कत को दूर करेगा। उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी ज़रूरतमंद को गुड़ और रोटी जरूर दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज बड़ों से जवाब जुबान नहीं लड़ाना है। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 61। मिथुन राशि, मानसिक शांति मिलेगी। शिक्षा बहुत अच्छी है, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वाहन का सुख दे रहा है, नौकरी में शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए उत्तम संकेत देता है। गवर्नमेंट सेक्टर में आज रिस्क लेंगे, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूल परिस्थितियां लेकर आएगा। दाम्पत्य जीवन में कोई रुकावट नहीं आएगी। लव लाइफ में कुछ उलझने हैं जिसको लेकर के आज आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। बहुत ओवर एक्सपेक्टेशन आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, लीवर, खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज मिथुन राशि वालों को अपने उल्टे हाथ से किसी पौधे के नीचे कच्चे चावल कीड़ों आदि के लिए डालने हैं। क्या नहीं करना है? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत 63। कर्क राशि, दिनांक 2 फरवरी मंगलवार।
अनुकूल स्थिति है शिक्षा के लिए, पढ़ाई में मन लगेगा, बाहर से कोई खुशखबरी मिलेगी। लोन आदि एजुकेशन को लेकर के लिए होंगे तो आज सैंक्शन हो जाएगा। व्यापार में उठापटक है, बड़ा टेंडर हाथ से निकल सकता है, कोई षड्यंत्र आपकी विरुद्ध हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल रहेगा, नौकरी में प्रमोशन होगा, कुछ बड़ी समस्या आज स्वतः दूर हो जाएगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए प्रतिकूलता दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति ठीक नहीं है, कोई न कोई दोष निकल आएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत उत्तम है, संतान संबंधी चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। आज कुछ विशेष उपलब्धि का भी दिन कहा जा सकता है। आज का दिन लव लाइफ को लेकर सजग रहने का है। कुछ परिस्थितियां आपके हाथ से बाहर निकल जाएंगी। आज कुछ नए प्रपोजल आप ना एक्सेप्ट करें तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में सांस लेने में दिक्कत, स्किन प्रॉब्लम, कमर में दर्द की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है? आज अपने हाथ से चार किन्हीं चार लोगों को रोटी दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज कर्क राशि वालों को ब्लैक कलर नहीं पहनना है। हरे रंग की शुभता है। अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, हर प्रकार की रुकावट से बाहर निकलेंगे। परिस्थितियां आपके पक्ष में है। तनाव से मुक्ति मिलेगी, लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल स्थिति दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में सब कुछ बहुत सकारात्मक होगा। सरकारी क्षेत्र मुश्किल पैदा करेगा, नौकरी में आंच आ सकती है। दाम्पत्य जीवन, पत्नी के साथ संतान को लेकर के किसी बात पर बहस हो सकती है। आज कोई आपके दाम्पत्य जीवन की स्थिति का लाभ लेगा। लव लाइफ आपके लिए बहुत अनुकूल है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। कुछ बहुत अच्छी स्थिति आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में बैक में प्रॉब्लम, आंखों की समस्या, कमर में दर्द की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज के दिन को बेहतर करने के लिए भगवान शिव का ध्यान करिएगा। ओम नमः शिवाय, शिव पंचाक्षरी मंत्र का सात बार जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज के दिन कहीं हल्का नहीं पड़ना है, अपने आप को स्ट्रांग बना के रखना है। स्लेटी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। चलिए अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए आज शिक्षा के क्षेत्र में कुछ विशेष उपलब्धि अर्जित हो रही है। पढ़ाई में मन लगेगा, कुछ विशेष रुके काम भी बन जाएंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज कन्या राशि वालों को थोड़ा सा उठापटक का सामना करना पड़ेगा। बिजनेस बहुत अच्छा तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप कोशिश करेंगे तो शाम तक खुशखबरी मिल जाएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज थोड़ा सा बॉस के गुस्से का शिकार होना पड़ेगा। आज कन्या राशि वाले थोड़ा बहुत अपने मन पर नियंत्रण रखेंगे तो बेहतर रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज आपको प्रमोशन की खुशखबरी दोपहर के बाद मिल सकती है।
स्वयं पर काबू करके जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन, कन्या राशि, दिनांक 2 फरवरी, दिन बुधवार। आज का दिन आपके लिए बहुत शुभ हो सकता है। मैरिड लाइफ में आपकी किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपका बेहतर चलेगा, परेशानियों का अंत होगा, लाभ के अवसर आएंगे, संतान का सुख मिलेगा। मंगलवार है आज। कन्या राशि, लव लाइफ, आपके लिए कुछ स्थिति सामान्य से बेहतर होने जा रही है। शादी की चर्चा कर सकते हैं। 2 फरवरी मंगलवार, कन्या राशि, लव लाइफ में जो पुरानी उठापटक थी वो दूर हो जाएगी। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ, कमर में दर्द की शिकायत और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। कन्या राशि वालों को 2 फरवरी मंगलवार के दिन आज क्या विशेष उपाय करना चाहिए? अपने उल्टे हाथ के छोटी उंगली में थोड़ा सा सरसों का तेल लगाइएगा। क्या नहीं करना है? आज आपको दूसरों के काम में ताक झांक नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 50। तुला राशि वालों की बात करते हैं। 2 फरवरी दिन मंगलवार, तुला राशि, पढ़ाई के लिए आज हर प्रकार से सुखद वातावरण है। शिक्षा में उत्तम मन लगेगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में उठापटक हो सकता है, बिजनेस की स्थिति कहीं से भी फेवर में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव बढ़ेगा, प्राइवेट सेक्टर आपके हाथ से निकल रहा है, लेकिन सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। गवर्नमेंट सेक्टर कुछ बहुत अच्छा फल देगा। दाम्पत्य जीवन में आज सुधार होने की गुंजाइश है। कल की झगड़े को आज रात न होने दीजिएगा। लव लाइफ की स्थिति में हर प्रकार की सकारात्मकता है। आज कहीं नया कदम बढ़ रहा है। आपको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को आज जुकाम बुखार हल्का फुल्का रहेगा। कल की दिक्कत से बाहर निकल आएंगे। उपाय क्या करना चाहिए? भगवान गणेश का ध्यान करिए आज, गणपति का ध्यान करिए आज, सब कुछ बहुत सुखद रहेगा। उपाय जरूर कर लीजिएगा। एक दिया जला दीजिएगा गणेश भगवान के सामने। क्या नहीं करना है? आज खुद से किसी को सलाह मत दीजिएगा। शुभ रंग जामुनी, भाग्य प्रतिशत 52। वृश्चिक राशि, अच्छा दिन है, मनोरंजक रहेगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार थोड़ा सा तनाव दे रहा है, शाम तक धन आ जाएगा। प्राइवेट सेक्टर, वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की खुशखबरी आज पचाए नहीं पचेगी। दाम्पत्य जीवन में संतान सुखद एहसास कराएगा और कोर्ट के बाहर सेटल्ड हो जाएगा।
लव लाइफ, नए नए रिश्ते स्वागत करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आंख और डाइजेशन प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज वृश्चिक राशि वालों को किसी छोटे बच्चे को टॉफी, चॉकलेट जरूर दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है, झगड़े का अंदाज नहीं दिखाना है। पीला रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। दो फरवरी धनुराशि, पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार जबरदस्त, हर प्रकार की सकारात्मकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा तनाव पैदा करेगा, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र क्या पूछना है, हर प्रकार की सकारात्मकता है। दाम्पत्य जीवन में शुभता मिलेगी, पति पत्नी के बीच सौहार्दपूर्ण वातावरण रहेगा, लेकिन लव लाइफ में आज बिखराव दिख रहा है, संभालने की कोशिश करिएगा। लव लाइफ आज बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में बैक और आंखों की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज धनु राशि वालों को अपने उल्टे हाथ से कच्चे चावल के दाने किसी पौधे के नीचे रखना है। क्या नहीं करना आज? आज धनु राशि वालों को गुस्से में कोई निर्णय नहीं लेना है, अनर्थ होगा। बैंगनी रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, सुधार होगा आज, शिक्षा में बहुत कुछ लाभ दिख रहा है। व्यापार अच्छा करेंगे, बिजनेस में वाहन का सुख मिल रहा है, बाहर कहीं यात्रा पर जा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ी बहुत दिक्कत आएगी, कुछ बड़ी परेशानी आ सकती है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए सकारात्मक है, गवर्नमेंट सेक्टर में कोई रुकावट नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए एक नई पहचान देगा, दाम्पत्य जीवन में कुछ बहुत सकारात्मक होगा। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है, कुछ बड़ी परेशानी अचानक से आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में कमर में दर्द, लीवर की दिक्कत, किडनी की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना है अगर आपकी राशि मकर है? माँ दुर्गा को ध्यान में करके एक लौंग अपने सर से तीन बार उल्टा वारना है, एंटी क्लॉकवाइज कहीं पौधे के नीचे रख देना है। क्या नहीं करना है आज? काला रंग अवॉइड करना है, नहीं पहनना है। सफ़ेद रंग की शुभता है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, हर चीज आपके हाथों से आज संपन्न हो जाएगी, बड़ी बड़ी परेशानियां दूर हो जाएंगी, कुछ लाभ के अवसर बनेंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे, व्यापार में लाभ होगा, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों का अंत होगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ रुकावटें थी, उनसे बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए परेशान कर सकता है, थोड़ा सा गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन क्या पूछना है, आज पत्नी के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है, संतान का सुख मिल सकता है, लेकिन लव लाइफ, शादी का रिस्क छोड़ दीजिएगा। आज कुछ स्थिति आपके हाथ से बाहर जा रही है। स्वास्थ्य के मामले में सांस की दिक्कत, माइग्रेन की समस्या, थोड़ा बहुत गले में भी दिक्कत हो सकती है। उपाय क्या करना है कुंभ राशि वालों को?
आज दिन को बेहतर करने के लिए छोटे बच्चों को कुछ पाठ्य सामग्री का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है, बड़ों को जवाब नहीं देना। शुभ रंग भूरा, भाग्य प्रतिशत 50। अंतिम राशि मीन, दिनांक 2 फरवरी, दिन मंगलवार। पढ़ाई के लिए अनुकूल समय है। माइनस जो भी था वो आज प्लस में होने वाला है। टीचर्स प्रसन्न रहेंगे। नई जगह एडमिशन की ख्वाहिश पूरी होगी। व्यापार में कुछ दिक्कत आ सकती है, बिजनेस को लेकर के सजग रहिएगा। प्राइवेट सेक्टर सकारात्मक है, लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र वाहन का सुख दे रहा है। आज गवर्नमेंट सेक्टर में बॉस बहुत प्रसन्न रहेंगे। लव लाइफ और मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ में संतान को लेकर के चिंता होगी, वहीं ससुराल से रिश्ता मधुर हो सकता है। आज प्रयास कर लीजिएगा, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। अच्छा, लव लाइफ में आज मीन राशि वालों को नए प्रपोजल से दूर भागना है और रिश्ते को संभालने की कोशिश करनी है। अगर कुछ दिखता है तो तहकीकात करिएगा, गड़बड़ हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में स्किन और कमर में दर्द की शिकायत रहेगी। उपाय के तौर पर आज हरे रंग का वस्त्र पहनना शुभ होगा या हरी रुमाल, हरा धागा पास रख लीजिएगा शाम तक के लिए। और क्या नहीं करना है, आज उधार नहीं देना है। हरे रंग की शुभता है, 56% का भाग्य आपके साथ है। तो देख लीजिए, 8 फरवरी तक आप हमसे गाज़ियाबाद मुलाकात कर सकते हैं। गाज़ियाबाद में नंबर आपके सामने चल ही रहा है, zero one two zero four six eight four eight six double zero double zero. ये नया नंबर इशू हुआ है अभी, 10 से 6 के बीच में आप इस पे कॉल कर सकते हैं। भाग्याक्षर बता दें, नोट कर लीजिए। मेष ह अक्षर, वृषभ स, मिथुन ख अक्षर, कर्क या, सिंह रा अक्षर, कन्या या, तुला भी या अक्षर है, वृश्चिक ला, धनु ज अक्षर, मकर या, कुंभ व अक्षर, मीन प। यह है आपके अपने शुभ भाग्याक्षर। 24 घंटे के लिए सादे चौकोर कागज पर लाल रंग से लिख के अपने पास रख लीजिए और जो कल वाला भाग्याक्षर था उसे दो भागों में करके किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। सक्सेस की 4 चुटकी गेहूं किसी पब्लिक प्लेस के पौधे के नीचे रखना है, अपने घर वाले किचन गार्डन में नहीं। बाहर निकलिए, किसी भी पौधे के नीचे इसे रख दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आज के ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में बताएंगे तुलसी की पत्ती का चमत्कारी प्रयोग। देखना ना भूलिएगा हमारे दूसरे चैनल ज्योतिष जरा हटके। फिलहाल के लिए अनुमति दीजिएगा। 9-10 जनवरी को आप इंदौर, अ, जयपुर में मिल सकते हैं, ग्यारह बारह फरवरी को इंदौर में मिल सकते हैं। उसके बाद बॉम्बे, उसके बाद पुणे, नागपुर, रायपुर, अहमदाबाद, सूरत, ये सारे शहर कवर होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्यार के लिए। अनुमति चाहेंगे, खुश रहें, प्रसन्न रहें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।